तुमस्कार दोस्तों वागत है आपका हमारे युनिवर्सल 360 चैनल में आज हम आपको एपल की वाइन बारना बताने जा रहे हैं देखिए मैंने एपल की वाइन बारने के लिए दो किलो एपल को अच्छी तरह से साफ करकर काट करें रख दिया है अब हमारे एपल को पीस कर रख लेंगे दोस्तों ग्रैंड करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि हमने क्या चाहिए सामजने लिए इस एपल वाइन को बराने के लिए मैंने लिए यहां पर एक के लिए शक्कर एक निम्बू का रास पाच इलाइची के पीसेस दाल चीने के चार टुकडे तस्से बारा लाओं और यीस्ट दोस्तों सबसे पहले हम यीस्ट को एक्टिवेट कर लेते हैं देखिए मैं एक चम्मच यीस्ट ले रहा हूं और इसमें मैं थोड़ी शूगर एड़ कर लूँगा और इसमें मैं गुनगोना पानी टाल कर इस्ट को एक्टिवेट कर लूँगा तब तक हमारा इस्ट एक्टिवेट होटा है तब तक हम हमारे एपल को ग्रेंड कर लेते हैं पीस कर रख लेंगे और मैं इस इस्ट को डख कर रख देता हूं जब तक पूल ना जाए देखिए हमने हमारे एक्पल को पीस कर रख लिया है इसका इस तरह से पेस्ट बना लिया है अब हम इसमें सब सामागरी मिला लेंगे यह मैं दाल चीनी मिला रहा हूं इसमें यह इलाईशी मिला रहा हूं कि यह लॉंग मिला ले रहा हूं और अब निम्बो कर राज़ी मिला रहा हूं पर अब इसमें मैं एक किलो शक्कर राट कर लूंगा और इसमें दो लेटर पानी मैं मिला लूंगा देखिए मैंने दो लेटर पानी मिला लिया इसमें अब मैं इसमें इस्ट मिला लूंगा हमारा इस्ट अच्छी तरह से तयार हो चुका है अब इसमें मिला लूंगा हमने सब सामागरी मिला लिए हैं अब इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे जो भी सामागरी हमने इसमें मिलाई थी उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे यह सब हमारी सामा दरे मिक्स हो चुक है हमने सब कुछ मिला लियए अब हम इसे अच्छी तरह से डब कर रख देंगे अब आभी हमारी वाइन को 21 जी बार है झाए हमारी वायन की तरह से बन इए दोस्तों देखे हमने जो एपल की वाइन बनाया थी उससे अब 21 दिन हो चुके है अब हम इसे खोल कर देखते हमारी वाइन कितने अच्छी तरह से बनी है देखे दोस्तों हमारी वाइन अच्छी तरह से बन चुकी है जितने सारे हमने एपल को इसमें ग्रैंड करके दाला था वो सब सारे नीचे बैठ चुक है और हमारी वाइन अभी उपर आ चुकी है और अब हम इसे पतिले में चान लेंगे दोस्तों देखे हम इसे पतिले में चान लेते हैं दोस्तों मैं अक्सर पतिले को अच्छी तरह से साफ कर लेता हूं देखे मित्रों हमने इसे पतिले में चान लिया है और अब हम इसे उसी जार में फिर से डाल देंगे फिल्ट्रेशन के लिए देखे हम इसे फिर से चान लेते हैं चान कर हम फिर से इससे रख देंगे फिल्टर होने के लिए जो भी हमने एक बार चाना तो उसके अंदर कुछ डस्ट आए जाती है यह इसमें फिर से एक बार चानने के बाद इसमें आ जाएंगी यह चन्नी में चानने के बाद हम फिर से इसे कुछ दिनों के लिए फिल्टर होने के लिए रख देंगे दोस्तों देखे हमने हमें रिवाइन को अभी चान लिया है और अब हम इसे ढखकर एक दो-तिन दिन के लिए रख देते हैं तब तके फिल्टर हो जाएगी, दोस्तों देखे हमने जो एपल की वाइन को फिल्टर होने के लिए रखा था, और फिल्टर हो चुकी होगी, अब हम इसे एक पतिली में निकाल लेते हैं, देखे दोस्तों हमारे वाइन बहुत अच्छी तरह फिल्टर हो चुकी है, अब हम इ अब हम इसे हटा लेंगे, दोस्तों अब हमारी वाइन को हम इस बॉटल में भरके रख लेंगे, अब हमारी वाइन अच्छी तरह से बन चुकी है, यह एपल की वाइने दोस्तों, इसका कलर थोड़ा डार के आता है, अब हम इसका सेवन कर सकते है, देखिए हमारी वाइन बहुत ही अच्छी तरह से बनी है, इसका कलर भी बहुत अच्छी तरह से आया है, अब हम इसे स्टोरिज की रख लेंगे, दोस्तो आपको अगर हमारे और भी वीडियो देखने है तो मैंने उसकी लिंक आया बटन पर दे रखी है और साथी साथ डिस्क्रिप्शन पर भी उसकी लिंक दे रखी है आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं दोस्तो आपको अगर हमारा ये वीडियो पसंद आये तो हमारे चैनल को सब्स्राइब कीजे, लाइक कीजे और शेर कीजे और साथी साथ बेल एकन को फ्रेस कीजे ताकि आपको नोटिफिकिशन मिल सके आज के लिए इतना ही धन्यवाद